हाँ भैया, तो क्या चल रहा है आजकल? मैं हूँ आपका favourite YouTuber.
Welcome to CS229 Machine Learning.
तो गाइज पिछली बार हमारी एक CWL लगी थी, उस CWL के अंदर हमारे साथ एक क्लैन था आउट ऑफ सर्विस करके, उन्होंने ग्लोबल रैंक 1 मारा था। याद है आप लोगों को, मैंने उस टाइम पे आप लोगों को क्या बोला था, भाई ये कोई अकेले बंदे का काम है जिसका स्किल सेट बहुत ज्यादा हाई है, मतलब ये कोई वर्ल्ड चैंपियनशिप या फिर कॉम्पिटिटिव प्लेयर नहीं हो सकता, ये कोई अंडरडॉग प्लेयर है जिसको पहले हम लोग जानते थे। लेकिन गाइज इस बार वापिस एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है उसी प्लेयर ने। अब ये कौन सा न्यू वर्ल्ड रिकॉर्ड है, गेम के अंदर चलेंगे और आप लोगों को बता दूं। एंड हाँ, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन जरूर दबा देना। 17 लाख सब्सक्राइबर्स होने ही वाले हैं। ओके गाइज, अभी मैं फिलहाल जिस क्लैन के अंदर हूं, इस क्लैन ने बना दिया है न्यू वर्ल्ड रिकॉर्ड। कॉन्स्टेंटिनो करके गाइज यहाँ पे क्लैन है, और ये क्लैन अगर हम लोग देखेंगे तो ये है UAE। यहाँ पे गाइज आप लोग पहचान चुके होंगे कौन सा वो प्लेयर है, अहमद अल अत्तर। बिल्कुल अहमद भाई ने यहाँ पे रिकॉर्ड बना लिया है और बॉर्मन भी है यहाँ पे। बॉर्मन आप लोगों को पता है, मैंने आप लोगों को बोला था भाई इस बंदे का स्किल सेट कुछ अलग ही लेवल का है, क्योंकि भाई उस टाइम पे मैंने आप लोगों को पूछा था कि ये कौन सा प्लेयर हो सकता है, बहुत सारे लोग बोल रहे थे ये सिंते हो सकता है या क्लाउज हो सकता है, स्टार्स हो सकता है, लेकिन नहीं भाई साहब, ये देख लो नया वर्ल्ड रिकॉर्ड गाइस यहाँ पे बन चुका है। और ये जो न्यू वर्ल्ड रिकॉर्ड है ये है 380 स्टार्स इन CWL। और इस पूरे CWL के अंदर एक भी अटैक lavaloon को छोड़ के नहीं करा गया, सारे अटैक्स lavaloon के साथ। तो भाई देखेंगे कितने कितने स्टार्स मारे हैं। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो फर्स्ट वॉर में 42, 44, 45, पहली तीन वॉर के अंदर गाइज यहाँ पे बस मतलब परफेक्ट नहीं हो पाए, लेकिन नीचे के जो चार वॉर्स है वहां पे लिटरली परफेक्ट वॉर्स करे हैं। 45 स्टार्स। मैक्सिमम स्टार्स जो हमारे CWL champion league 1 के अंदर हो सकते हैं वो है 385। और यहाँ पे गाइस नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया गया है 380 स्टार्स करके। तो चलेंगे गाइस देखेंगे। एंड हाँ, उसी के साथ आप लोग मुझे कमेंट करके बताना ये अटैक्स देखने के बाद आपका फेवरेट प्लेयर कौन सा है, उस फेवरेट प्लेयर का नाम लिखना और आपकी Instagram आईडी लिखना। हम लोग यहाँ पे 15 गोल्ड पास का गिव अवे कर रहे हैं, तो जो जो लोग कमेंट करेंगे किन्हीं रैंडम लोगों को 15 लोगों को गोल्ड पास मिलेगा। एंड हाँ, उसके लिए मेरे को Instagram पे फॉलो करना जरूरी है। अगर आप विनर रहे और मैंने देखा आपने मेरे को फॉलो नहीं किया तो नहीं दूंगा आपको गोल्ड पास, अभी बता रहा हूँ। तो फॉलो जरूर करना और आपके फेवरेट प्लेयर का नाम और आपका Instagram आईडी लिखना कॉमेंट सेक्शन में। तो गाइस सबसे पहले अभी हम लोग यहाँ पे देखेंगे नंबर 1 के ऊपर अटैक। यहाँ पे देखते हैं गाइस, यहाँ पे अटैक गाइस लिटरली पिछली बार भी मैंने बोला था भाई ये स्केली डोनट lavaloon बहुत तगड़ा करते हैं भाई। यहाँ पे भी देखो स्केली डोनट lavaloon के साथ ही अटैक करा गया है। ओके गाइस, स्टार्टिंग में ना यहाँ पे बलून्स वगैरह डिप्लॉय कर दिए थे जिससे ये फनल वनल प्रॉपर बन जाए। ओके, रेड स्पेल डाल के स्केली और बैट स्पेल डाल के अर्थक्वेक डाल दिया। क्या बात है गाइज, यहाँ पे सिर्फ मेरे को तो लग रहा है कि 2 ही स्पेल्स के अंदर सीसी डाउन कर लेंगे, नहीं तीसरा स्पेल यूज कर लिया। लेकिन यहाँ पे गाइज बहुत अच्छी खासी वैल्यू उन्होंने टेक डाउन करी है। एक मल्टी इनको मिल चुका है और एक सीसी इनको मिल चुका है। और अभी भी इनके पास देखो गाइस 3 फ्रीज, 2 हेस्ट और एक इनविजिबिलिटी स्पेल है। बारबेरियन किंग के लिए देखो गाइस कैसा रास्ता बना दिया गया है यहाँ पे। स्कैटर कंपार्टमेंट में जाके बारबेरियन किंग स्कैटर शॉट को डाउन करेगा। रॉयल चैंपियन बैकअप के लिए आ चुकी है और जो आर्चर क्वीन है वो जाएगी गाइस टाउन हॉल कंपार्टमेंट के लिए। टाउन हॉल कंपार्टमेंट में यहाँ पे टेस्ला फार्म रखा था और आइस गोलम क्या ही यूज करा है भाई, क्या ही फ्रीज कर दिया आइस गोलम ने। यहाँ पे बहुत सारी चीजें फ्रीज कर दी। यहाँ पे बारबेरियन किंग और रॉयल चैंपियन ने इजीली ये पूरा कंपार्टमेंट टेक डाउन कर लिया है। और इधर देख लो गाइज, यहाँ पे डिप्लॉय करा गया है फ्लेम फ्लिंगर, लेकिन यहाँ पे तो गाइज एक ग्राउंड एक्स बॉय वो दिक्कत दे सकता है। आर्चर क्वीन टाउन हॉल पे जाके टाउन हॉल को मारना चालू कर दिया और टाउन हॉल को टेक डाउन कर लिया। गाइज यहाँ पे वैल्यू देख रहे हो गाइज, कितनी सारी वैल्यू टेक डाउन करी गई है हीरोज के साथ और अपने स्केली डोनट के साथ और सीज मशीन के साथ। बस अभी गाइस बेस के अंदर क्या ही तो बचा है भाई। ग्रैंड वार्डन है, 30 बलून्स, 2-2 लावा हॉर्न्स है भाई। देख लो गाइस 50% जो वैल्यू है, 50% वैल्यू यहाँ पे टेक डाउन करी गई है। मतलब 50% डिफेंसेस की वैल्यू बोल रहा हूं मैं, not buildings की वैल्यू। तो यहाँ पे गाइस lavaloon अटैक चालू कर दिया। ग्रैंड वार्डन की एबिलिटी देके जो हेड हंटर्स थे उन्होंने इजीली टेक डाउन कर लिया रॉयल चैंपियन को। इधर से देख लो गाइस यहाँ पे निकल चुका है ड्रैगन राइडर और कुछ balloon सीसी के अंदर से। फ्रीज स्पेल यहाँ पे डिप्लॉय करा गया, परफेक्ट फ्रीज स्पेल, ईगल और सिंगल दोनों को फ्रीज कर दिया। लो गाइज ये वाला अटैक गाइज यहाँ पे हो चुका है 3 स्टार। भाई साहब जितने अटैक्स हुए सारे के सारे lavaloon के साथ यहाँ पे अटैक्स हो चुके हैं। स्पेल्स भी अभी भी यहाँ पे 2 स्पेल्स बच चुके हैं। फ्रीज वगैरह डिप्लॉय कर दिया और एक हेस्ट भी है, हेस्ट डिप्लॉय कर दिया। और गाइज ये वाला पहला अटैक यहाँ पे हो चुका है इस वॉर के अंदर 3 स्टार। अभी बहुत सारे अटैक्स देखेंगे भाई, ये एक ही वीडियो आप लोगों के लिए काफी है lavaloon अटैक सीखने के लिए भाई। क्या ही तो lavaloon अटैक्स करे भाई, दिल खुश हो जाएगा आप लोगों का। यहाँ पे आएंगे अभी दूसरा अटैक देखेंगे। यहाँ पे गाइस फ्लेमिंगो, ये क्लैन भी राइट now पिछले सीजन के अंदर ये जो प्लेयर का नेम है, इस प्लेयर के नाम के साथ क्लैन का नेम था, उसने रैंक 1 किया था। यहाँ पे भी देख लो गाइस, यहाँ पे तो जैप lavaloon करा गया है guys, 7 lightning spells, 1 earthquake spell. यहाँ पे देखते हैं गाइस क्या वैल्यू निकाली गई होगी। तो बेस लेआउट यहाँ पे अच्छा है भाई, पर 7 लाइटनिंग, एक अर्थक्वेक, एक रेज भी लिया, एक ही हेस्ट है गाइस पूरे lavaloon के लिए। बाप रे बहुत अच्छी खासी वैल्यू गाइस। यहाँ पे स्कैटर, क्वीन और एक्सबो, ये 4 चीजों को टेक डाउन करा गया है। आर्चर क्वीन को गाइस यहाँ पे पहले डिप्लॉय करा गया है भाई, दिक्कत हो सकती है आर्चर क्वीन के लिए, लेकिन तुरंत आइस गोलम डाल दिया भाई। यहाँ पे एक जायंट डाल के रॉयल चैंपियन को डाल दिया। बाप रे पूरा टेस्ला फार्म इधर ही रखा गया है गाइस।
यहाँ पे बैटल ब्लिम का इस्तेमाल करा गया है और ये जो एक्सबो है ये लॉक्ड है बारबेरियन किंग के ऊपर। एक वैल्कर यूज करी गई है क्योंकि बहुत सारे स्केलेटन्स वगैरह होते हैं ना, वो बहुत ज्यादा दिक्कत देते हैं। आर्चर क्वीन ने इधर से एक मल्टी टेक डाउन कर लिया है, रॉयल चैंपियन ने भी तगड़ी वैल्यू निकाली है। यहाँ पे इनवी स्पेल वगैरह नहीं है। सीसी निकल चुकी है गाइस, सीसी के अंदर से यहाँ पे आर्चर्स और एक हेड हंटर और लावा निकल चुका है। ओ my God, queen नहीं निकाल पाए भाई मल्टी, 1 HP literally 0 HP। यहाँ पे लावा हॉन्ड अभी भी बेस के अंदर है गाइस, लेकिन यहाँ पे अगर ग्राउंड ट्रूप्स की बात करेंगे तो सिर्फ 2 आर्चर और एक विजर्ड है। ओके, हेड हंटर डाल के लावा हॉन्ड को इस साइड पे बुला लिया है। अर्ली यहाँ पे ग्रैंड वार्डन की एबिलिटी यूज कर ली थी, रेड स्पेल यहाँ पे डिप्लॉय करा गया है, बलून्स यहाँ पे यूज करे गए हैं एंड टाउन हॉल, बाप रे, फाइनली टेक डाउन कर लिया गाइस। प्रॉब्लम तो यहाँ पे हो गई थी। यहाँ पे वैसे अभी देखा जाए तो ज्यादा चीजें बची नहीं है गाइस बेस के ऊपर। अभी भी 5 बलून्स है, फ्रीज स्पेल से यहाँ पे मिनियंस वगैरह पीछे से क्लीन अप करने का काम कर रहे हैं। ओके, यहाँ पे 2 बलून्स डाल दिए, अभी भी एक फ्रीज स्पेल है। 2x में देखेंगे इस अटैक को। और गाइस ये वाला अटैक यहाँ पे हो चुका है 3 स्टार। क्या बात है भाई, अभी भी एक balloon बचा के रखा है। और लावा हॉन्ड गाइस क्या ही कर रहा है भाई, इधर उधर भाग रहा है सिर्फ। तो गाइस ये वाला अटैक यहाँ पे हो गया 3 स्टार। जैप lavaloon के साथ हम लोगों ने जैप lavaloon देख लिया, हम लोगों ने स्केलेडोनट lavaloon देख लिया, ब्लिजर्ड lavaloon एक होता है, और भी बहुत सारे लावालून्स होते हैं, सुई lavaloon हो गया। देखते हैं गाइस कौन कौन से lavaloon हम लोगों को देखने को मिलते हैं। ज्यादातर इसी आर्मी के साथ अटैक्स हुए हैं, जो कि है अपनी स्केलेडोनट lavaloon. यहाँ पे देख लो गाइस, यहाँ पे एक और ESL type का बेस है ये। ओके गाइस, यहाँ पे स्केलेडोनट के साथ, अरे बाप रे, इधर तो प्रॉब्लम हो गया गाइस, ये इनविजिबल हो गया भाई। <laughs> भाई पिछले वॉर के अंदर हम लोगों ने नहीं देखा था कि ऐसा कुछ इनविजिबल हो जाए, लेकिन इस चीज के अंदर, इस अटैक के अंदर हम लोगों को ये देखने को मिला है कि यही इनविजिबल हो गया। उसके बावजूद भाई बंदा ट्रिपल मार के गया है। एक रेड स्पेल भी यहाँ पे यूज करा गया है। देख रहे हो गाइस, मल्टी नहीं मिल पाया यहाँ पे, लेकिन उसके बावजूद बंदे ने ट्रिपल मारा है। अब कैसे मारा है, कैसे एग्जीक्यूट करा होगा अटैक, ये देखना पड़ेगा। ओके, आइस गोलम डाल के रॉयल चैंपियन को यहाँ पे डिप्लॉय करा गया है। यहाँ पे आइस गोलम फ्रीज हो चुका है, बहुत सारी चीजें फ्रीज कर दी। ओके, किंग ने एनिमी क्वीन को यहाँ पे खा लिया, क्वीन ने मल्टी इन्फिर्नो खा लिया। रॉयल चैंपियन I think इधर से स्कैटर शॉट निकाल ले जाएगी, बीच वाला मल्टी मिलना थोड़ा मुश्किल है। ओके, फ्लेम फ्लिंगर एकदम ओपी काम कर रहा है गाइस, मेरे को तो लग रहा है फ्लेम फ्लिंगर इधर से ईगल निकाल के जा सकता है भाई।
भाई हीरोज ने बहुत अच्छी खासी वैल्यू निकाली है। वो जो मल्टी इन्फिर्नो नहीं मिला ना गाइज, उसके बावजूद इतनी तगड़ी वैल्यू निकाल के दी है यहाँ पे। यहाँ पे ईगल आर्टिलरी तो रॉयल चैंपियन ने टेक डाउन कर ली और रॉयल चैंपियन अभी मल्टी पे जा रही है। क्या बात है भाई, पर मल्टी निकाल पाएगी क्या? नहीं निकाल पाएगी शायद, नहीं निकाल पाई। टाउन हॉल के ऊपर से गाइस डायरेक्ट यहाँ पे lavaloon अटैक चालू कर दिया है। एक रेड स्पेल का भी इस्तेमाल करा गया है जो कि टाउन हॉल पे आएगा प्रोबेबली। यस बिल्कुल टाउन हॉल पे यहाँ पे रेड स्पेल आ चुका है। टाउन हॉल फूटने के बाद यहाँ पे ग्रैंड वार्डन की एबिलिटी यूज कर ली। अभी भी 7 balloons है और फ्रीज है एक। गाइस वो मल्टी अगर निकल जाता ना गाइस स्टार्टिंग में ही, तो ये और ओवर पावर तरीके से अटैक 3 स्टार हो सकता था, लेकिन वो मल्टी नहीं निकल पाया था स्टार्टिंग में। लेकिन स्टिल कुछ बलून्स गए उस मल्टी पे और टेक डाउन कर लिया। ये लो गाइज, ये अटैक हो चुका है यहाँ पे 3 स्टार। अभी भी बलून्स ढेर सारे बचे हैं और एनिमी की रॉयल चैंपियन भी बची है। क्या बात है भाई, एनिमी की रॉयल चैंपियन मरी नहीं है यहाँ पे। बलून्स ने टेक डाउन करा भाई लास्ट में उसको, और 3 बलून्स लास्ट तक बच गए थे। और ये वाला गाइज अटैक हो गया यहाँ पे 3 स्टार। अभी और अटैक्स देखेंगे भाई, इतने तगड़े lavaloon अटैक्स करे ना भाई, मजा आ गया देख के। ओके, डैनी the king के ऊपर भी यहाँ पे अटैक हुआ है। यहाँ पे भी स्केली डोनट lavaloon के साथ अटैक हुआ है। ओके let's see guys, यहाँ पे फ्लेम फ्लिंगर का इस्तेमाल करा गया है। यहाँ पे अर्थक्वेक भी यूज कर लिया, इधर से इनको वैल्यू मिल जाएगी, स्कैटर शॉट और सीसी। क्या बात है, सिर्फ 2 इनविजिबिलिटी स्पेल में काम कर दिया भाई, मजा आ गया। यहाँ पे एक वॉल ब्रेकर यूज कर लिया जिससे कि क्वीन डायरेक्ट टाउन हॉल को टेक डाउन करेगी। आइस गोलम, बारबेरियन किंग, एक विजर्ड, एक बेबी ड्रैगन, रॉयल चैंपियन और फ्लेम फ्लिंगर। अरे वाह क्या बात है भाई, रॉयल चैंपियन और फ्लेम फ्लिंगर देखो कैसा डाला है भाई। Okay, archer queen easily town hall को टेक डाउन कर लेगी और बारबेरियन किंग इधर से टेक डाउन कर लेगा दोनों मल्टी, बारबेरियन किंग और royal champion. I think enemy की रॉयल चैंपियन भी इधर से मिल सकती है। मिल गई गाइज। ओके, आर्चर क्वीन ने टाउन हॉल को टेक डाउन कर लिया है और फ्लेम फ्लिंगर भाई इधर से ईगल भी निकाल लेगा। ये दूसरा मल्टी भी निकल जाएगा गाइज यहाँ से। लो गाइज दूसरा मल्टी, दो दो मल्टी इन्फर्नोस यहाँ से टेक डाउन करे हैं। फ्लेम फ्लिंगर इधर से ईगल निकाल लेगा। फिर ज्यादा क्या ही बचता है गाइज बेस के अंदर, इतने सारे बलून्स और लावा हॉर्न्स इजीली बेस को टेक डाउन कर पाएंगे। और सीसी अलग से फटेगी, सीसी के अंदर से अलग से ट्रुप्स निकलेंगे। हेड हंटर्स यूज करे थे क्वीन को मारने के लिए एंड क्वीन को टेक डाउन कर लिया गया है यहाँ पे। अभी भी 9 बलून्स है गाइस, देख लो बलून्स की डिप्लॉयमेंट देख लो गाइस कैसी है। यहाँ पे सारे के सारे लावा हॉर्न्स फट चुके हैं, 3 फ्रीज अभी भी बच चुके हैं गाइस यहाँ पे, और एक हेस्ट है। भाई मेरे को तो लग रहा है कि ये 4 स्पेल का स्वैग हो जाएगा यहाँ पे इस बेस के ऊपर, इतना ओवर पावर तरीके से ये वाला अटैक 3 स्टार हो चुका है। और फ्लेम फ्लिंगर तो गाइस फटा भी नहीं है अभी तक, फ्लेम फ्लिंगर की हेल्थ अभी भी है। और 4 स्पेल्स का यहाँ पे स्वैग के साथ ये वाला गाइस अटैक यहाँ पे हो चुका है 3 स्टार।
फ्लेम फ्लिंगर के अंदर ट्रुप बनता नहीं भी लेता तो भी 3 स्टार होता, क्योंकि फ्लेम फ्लिंगर ही फटा नहीं है। तो ये हो गया गाइस यहाँ पे 3 स्टार अटैक एक और स्केलेडोनट lavaloon के साथ। वापिस देखेंगे नंबर 5 के ऊपर यहाँ पे अटैक किया है। ये वाला अटैक गाइस यहाँ पे देख लो, यहाँ पे भी स्केलेडोनट lavaloon with flame flinger. यार ज्यादातर मैं फ्लेम फ्लिंगर का इस्तेमाल देख रहा हूँ क्योंकि फ्लेम फ्लिंगर के साथ बहुत तगड़ी वैल्यू मिलती है। तो इधर स्टार्टिंग में फ्लेम फ्लिंगर डिप्लॉय कर दिया येटी को डाल के, क्योंकि ये दिक्कत दे सकता है ना फ्लेम फ्लिंगर को, तो ये फिलहाल येटी के ऊपर लॉक्ड रहेगा। ओके ओके, क्या बात है भाई, क्या बात है। I think सिर्फ 2 ही इनविजिबिलिटी स्पेल्स के अंदर इधर मिल जाएगा इनको ये दोनों चीजें। नहीं, तीसरा डालना पड़ा इनको क्योंकि वो जो मल्टी था वो नहीं मिल पाया था। लेकिन एक्स्ट्रा एक लेके आते हैं भाई इनविजिबिलिटी स्पेल, टोटल 4 इनवी लेके आते हैं और एक अर्थक्वेक। गाइस इधर से बहुत हेवी वैल्यू मिलने वाली है क्योंकि ईगल भी मिल जाएगा यहाँ से इनको। आर्चर क्वीन को यहाँ पे गाइस डिप्लॉय करा गया है, बारबेरियन किंग को डिप्लॉय करा गया है, वॉल ब्रेक डाल दिया। रॉयल चैंपियन पता नहीं कहाँ से डालेंगे। बाप रे गाइस मैं प्लान समझ गया। ये देखो, ये इतना वैल्यू ना फ्लेम फ्लिंगर निकालेगा और ये सारी वैल्यू हीरोज निकालेंगे और इधर से और यहाँ तक सिर्फ lavaloon अटैक होगा, मेरे को तो ऐसा लग रहा है। देखते हैं गाइस जो हमने सोचा है क्या वैसा ही प्लान है। मतलब बेस को 2 हिस्सों में डिवाइड कर दिया, लाइक आधा आधा बांट दिया। 50% बेस 50% डिफेंस की वैल्यू हीरोज के साथ निकाली जाएगी और जो 50% बचे हुए डिफेंस रहेंगे वो वैल्यू lavaloon के साथ निकाली जाएगी। फ्लिंगर तो एकदम ओपी काम कर रहा है यहाँ पे। रॉयल चैंपियन ने टेक डाउन कर लिया इधर से स्कैटर शॉट को। इनवी स्पेल यहाँ पे डिप्लॉय करी गई है। बाप रे, मल्टी नहीं मिल पाएगा शायद। lavaloon चालू कर दिया टाउन हॉल से एंड टाउन हॉल के पास ही यहाँ पे टोर्नाडो ट्रैप रखा गया था। ओके, फ्रीज स्पेल यहाँ पे डिप्लॉय करा गया है बिल्कुल सही जगह पे। एक रेज भी डिप्लॉय कर दिया, मल्टी निकाल लिया है फाइनली। ग्रैंड वार्डन की परफेक्ट एबिलिटी दे दी। lavaloon चालू कर दिया वापस नीचे की साइड से। अभी भी 2 फ्रीज स्पेल्स गाइस यहाँ पे बच चुके हैं। यहाँ पे हेड हंटर्स को डिप्लॉय करा गया है एनिमी क्वीन के लिए। वापिस यहाँ पे एक फ्रीज डाल दिया परफेक्ट। क्या बात है गाइस, फ्लिंगर देख रहे हो गाइस, फ्लिंगर क्या वैल्यू निकाल के दे रहा है भाई, मजा आ गया फ्लिंगर को देख के। एक बार 2x में देखेंगे। लो गाइस ये वाला अटैक भी यहाँ पे हो चुका है 3 स्टार और एक फ्रीज स्पेल का स्वैग करते हुए यहाँ पे। तो भाई साहब बड़े तगड़े अटैक्स हुए भाई, ये एक ही वीडियो काफी है भाई lavaloon अटैक्स देखने के लिए। अगर आप लोगों को lavaloon अटैक सीखना है तो भाई ऐसे टाइप की अगर एक लंबी वीडियो मिल जाए ना तो मजा आ जाएगा। ओके गाइस यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे भी स्केलेडोनट lavaloon के साथ अटैक हुआ है।
ओके, यहाँ पे सीसी और मल्टी को यहाँ पे टेक डाउन करने की कोशिश हो रही है। अर्थक्वेक स्पेल को यहाँ पे डिप्लॉय करा गया है, invis spell. Okay guys, multi तो डाउन हो चुका है एंड सीसी भी डाउन हो गया, सीसी भी यहाँ पे डाउन हो चुका है। ओके, जो कोर था गाइस, कोर ही खाली हो चुका है। अभी यहाँ पे वॉल ब्रेक डिप्लॉय करा गया है। I think queen के साथ टाउन हॉल टेक डाउन करेंगे। अब देखना ये पड़ेगा किंग और रॉयल चैंपियन कहाँ पे जाते हैं। बेबी ड्रैगन फनल के लिए यूज किया था यहाँ पे। ओके, बारबेरियन किंग को ऊपर की साइड पे डिप्लॉय करा गया है। बारबेरियन किंग को एनिमी क्वीन के कंपार्टमेंट में लेके जाने की कोशिश हो रही है। बाप रे, पूरा टेस्ला फार्म है गाइस वहां पे। ओके, वैल्करी को भी डिप्लॉय करा गया है क्योंकि स्केलेटन्स वगैरह निकल सकते हैं। क्वीन ने टाउन को कर लिया है टेक डाउन। विजर्ड डिप्लॉय कर दिया है यहाँ पे, एक जायंट डिप्लॉय कर दिया और रॉयल चैंपियन को भी यहाँ पे डाला गया है जिससे कि रॉयल चैंपियन मल्टी तक जाए भाई साहब। पर ये थोड़ा मुश्किल हो सकता है, देखते हैं क्या होता है। रॉयल चैंपियन की एबिलिटी यहाँ पे यूज कर ली। इनविस स्पेल यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया है रॉयल चैंपियन के ऊपर। बाप रे, नहीं मिल पाई गाइस वो वैल्यू जो रॉयल चैंपियन के साथ मिलनी चाहिए थी, लेकिन किंग के साथ जो वैल्यू मिलनी चाहिए थी वो वैल्यू किंग के साथ यहाँ पे मिल चुकी है। ओके, नीचे की साइड से भी यहाँ पे lavaloon चालू कर दिया, हेड हंटर्स 2 डिप्लॉय कर दिए और अर्ली ग्रैंड वार्डन की एबिलिटी, जिससे कि हेड हंटर्स एबिलिटी के अंदर रह गए, इजीली टेक डाउन कर पाए रॉयल चैंपियन को। अभी भी 4 balloon है, 2 फ्रीज है, एक फ्रीज यहाँ पे स्कैटर शॉट के ऊपर आ चुका है। स्टोन स्लैमर का गाइज हेल्थ यहाँ पे फुल है अभी भी, और वो जो मल्टी बच चुका है वो दिक्कत नहीं कर पाएगा इतने सारे बलून्स को, क्योंकि फ्रीज भी है और एक हेस्ट भी है। और वैसे बलून्स को डैमेज करने वाला ज़्यादा कोई बचा नहीं है, मतलब रॉयल चैंपियन भी मर चुकी है और आर्चर क्वीन भी मर चुकी है, और 3 बलून्स अभी भी है यहाँ पे। ओके, पीछे से क्लीनअप वगैरह तो आ ही रहा है। हेस्ट यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया है, फ्रीज भी डाल दिया। और गाइज इतने सारे बलून्स है तो क्या ही कर पाएगा भाई। एक मल्टी इन्फर्नो और ड्रैगन राइडर लिया था यहाँ पे सीसी के अंदर। और गाइज ये वाला अटैक यहाँ पे हो चुका है 3 स्टार, वापिस एक और 3 स्टार अटैक गाइज। तो आओ गाइज अभी और अटैक्स देखते हैं। ओके गाइज, अभी हम लोग अगले वॉर में आ चुके हैं, अगले वॉर के कुछ अटैक्स दे। अरे गाइज इस बंदे का नाम तो किधर देखेला लग रहा है गाइज, आप लोगों को याद है ये कौन बंदा है भाई? ये नंबर 1 पे जो एनिमी में बंदा है गांड आल्फ, इसको किधर तो देखेला है गाइज। ओके गाइज, यहाँ पे भी अटैक हो चुका है गाइज। ये वाला भाई साहब, ये तो क्या ही अटैक किया है भाई इधर, मतलब इतना हार्ड अटैक किया है इस बंदे ने, इतना हार्ड स्केलीडोनट, ये इन सबको टेक डाउन कर लिया स्केलीडोनट में, मतलब नेक्स्ट लेवल भाई। ये थोड़ा ज्यादा ही मतलब ओवर हो गया भाई।
इतना खतरनाक क्या ही कर दिया भाई इस बंदे ने। देख लो यहाँ पे ना गाइस इतना परफेक्शन तो नहीं हो पाएगा कि तीनों आ जाए इनविजिबिलिटी स्पेल के अंदर। देखो एक इन्फर्नो टावर इनविजिबल हो ही चुका है, फिर भी कितना भी स्किल्ड बंदा हो भाई ये बहुत मुश्किल, हद से ज्यादा मुश्किल है। आप 3 इन्फर्नो टावर्स को एक स्केली डोनट में ले लो, सबसे ज्यादा मुश्किल है ये। लेकिन उसके बावजूद बंदे ने जो सेकंड स्केली स्पेल डाली है ना, सेकंड इनविजिबिलिटी स्पेल डाली है ना, वो परफेक्ट डाली है। पहला गलत डाल के भी जो सेकंड है वो सही डाली है, और जो तीसरी है, तीसरी स्पेल भी बिल्कुल सही डाली है। ये देख लो गाइज यहाँ पे, एंड टेक डाउन कर लिया भाई। सबसे हार्ड है भाई इन्फर्नो टावर को टेक डाउन करना स्केली डोनट में सबसे हार्ड है, और एक स्केली डोनट में 3-3 इन्फर्नो को टेक डाउन करना तो ज्यादा ही हार्ड है गाइज। झूठ लग रहा है तो आप खुद ट्राई करके देख लेना एक बार, आपको आइडिया आ जाएगा कि मैं क्या बात कर रहा हूँ और मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको। तो यहाँ पे देख लो गाइज, यहाँ पे एक क्वीन को लेके जाया जाएगा टाउन हॉल कंपार्टमेंट में। किंग तो यहाँ पे जा चुका है गाइज आर्चर क्वीन के कंपार्टमेंट के अंदर। देखो स्केलेटन्स इधर से आ चुके हैं, तो वैलकरी भी यूज करी थी यहाँ पे। देखो सारे स्केलेटन्स गायब हो गए अचानक, वैलकरी ने एक हिट मारा, सारे स्केलेटन्स गायब। लेकिन कुछ स्केलेटन्स उछल के भाई आरसी के पास आ चुके हैं। तो इधर से बारबेरियन किंग ले लेगा ये पूरा कंपार्टमेंट, आर्चर क्वीन ले लेगी टाउन हॉल को, और रॉयल चैंपियन ने ये वाला कंपार्टमेंट टेक डाउन कर लिया गाइस। सीसी बाहर निकल चुकी है गाइस, सीसी के अंदर लावा और हेड हंटर्स रखे थे भाई। वैल्यू देख रहे हो गाइस, क्या तो ही वैल्यू निकाली है भाई बंदे ने, पूरा कोर खाली कर दिया गाइस। 50% डिफेंस की वैल्यू ऑलमोस्ट टेक डाउन करी गई है यहाँ पे। एक बार इसको 2x में देखेंगे। ओके, स्टोन स्लैबर डाल दिया, लावा डाल के balloons डाल दिए, पीछे से ग्रैंड वार्डन को डाल दिया, मिनियंस वगैरह आ चुके हैं। अभी भी 8 balloons होल्ड रखे हैं गाइस। ओके, हेस डाल दिया। टोर्नेडो के अंदर यहाँ पे कुछ balloons फंस गए थे, balloons एंड ड्रैगन राइडर वगैरह, लेकिन अभी भी 6 balloon है। ग्रैंड वार्डन की एबिलिटी थोड़ा सा लेट कर दिया। यहाँ पे एक फ्रीज स्पेल डिप्लॉय कर दिया, हेड हंटर्स थोड़ा लेट डाल दिया रॉयल चैंपियन के ऊपर, पॉइजन स्पेल भी डाला है यहाँ पे रॉयल चैंपियन के ऊपर। और ये एनिमी का जो लावा है भाई, क्या तो ही इग्नोर मारा है भाई इस लावा हॉन्ड को, एनिमी के लावा हॉन्ड को फुल इग्नोर मारा है भाई। और ये हो गया गाइस यहाँ पे 3 स्टार गांडाल्फ के बेस के ऊपर। लो गाइस, ये मेरे को सबसे अच्छा अटैक लगा भाई, और सबसे हार्ड स्केले डोनट था ये। तो ये हो गया गाइस यहाँ पे 3 स्टार अटैक। अभी और अटैक देखेंगे भाई, ज्यादातर स्केली डोनट ही करा है भाई, स्केली डोनट को छोड़ के ज्यादा कुछ करा ही नहीं है। ब्लिजर्ड वगैरह दिख जाए भाई, ब्लिजर्ड वगैरह तो ब्लिजर्ड देखा है क्या अभी तक हमने? नहीं देखा, ब्लिजर्ड नहीं देखा हम लोगों ने। यहाँ पे भी गाइस देख लो स्केली डोनट, ठीक है, अर्थक्वेक भी डाल दिया जिससे कि सीसी और ये जो इन्फिर्नो है दोनों मिल जाए। लो गाइस इन्फिर्नो मिल गया और सीसी भी मिल गया, सिर्फ 2 इनविजिबिलिटी स्पेल में सीसी मिल चुका है गाइस।
यहाँ पे देख रहे हो गाइस, हिम्मत देख रहे हो गाइस, क्वीन के साथ टाउन हॉल टेक डाउन करना है। और इधर चीजें देखो कितनी सारी रखी गई है और क्वीन के पीछे हिलर बिलर कुछ भी नहीं है, ठीक है। बारबेरियन किंग को लेके जाया जाएगा इस कंपार्टमेंट के अंदर, जिससे कि किंग टेक डाउन करेगा रॉयल चैंपियन को और स्कैटर शॉट को। और सिर्फ क्वीन के साथ टाउन हॉल लेना है भाई। क्वीन के वजह सिर्फ घोड़ा है जो कि हील कर रहा है क्वीन को। किंग की अर्ली एबिलिटी मार दी यहाँ पे, जिससे कि पूरा कंपार्टमेंट आ जाए। यहाँ पे आइस गोलम यूज कर लिया, कुछ बलून्स, वापस कुछ बलून्स, एक हेस्ट भी यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया। क्वीन को बचाने के लिए सिर्फ 2 इनविजिबिलिटी स्पेल्स है गाइज यहाँ पे। और बहुत सारे गाइज बलून्स यहाँ पे यूज कर लिए, 23 बलून्स अभी बच चुके हैं। और क्वीन सक्सेसफुली टाउन हॉल पे लॉक हो चुकी है गाइज। ये देख लो, टाउन हॉल को क्वीन ने टेक डाउन भी कर लिया। रॉयल चैंपियन के पास अभी भी एबिलिटी है, ऊपर से काम कर रही है भाई रॉयल चैंपियन। बलून्स वगैरह डाल दिए और यहाँ पे स्टोन स्लैमर डाल दिया डायरेक्ट ईगल के ऊपर। लावा डाल के बलून्स डाल दिए पीछे से। अभी भी एक लावा, 15 बलून्स बच चुके हैं। Okay, lava balloons, grand warden आ चुका है, वापस बलून्स डाल दिए, हेडहंटर डाल के ग्रैंड वार्डन की एबिलिटी मार दी। लो गाइज, हो गया इस बेस का काम तमाम। स्पेल्स देख लो गाइज, अभी भी यहाँ पे स्पेल्स बच चुकी है। इनवी स्पेल डाल दी यहाँ पे रॉयल चैंपियन के ऊपर, जिससे कि रॉयल चैंपियन टेक डाउन कर पाए सिंगल को, टेक डाउन कर भी लिया। अभी भी 2 फ्रीज और हेस्ट है गाइज, 2x में देखेंगे। लो गाइज, ये वाला अटैक हो चुका है 3 स्टार। और स्टोन स्लैमर का हेल्थ तो देखो गाइज, 3 स्पेल का स्वैग कर दिया और स्टोन स्लैमर अभी तक फटा नहीं है। तो भाई ये हो गया यहाँ पे स्केलेडोनट lavaloon के साथ एक और 3 स्टार अटैक। क्या बात है भाई, मस्त मस्त लगता है भाई स्केलेडोनट lavaloon. वापिस देखेंगे यहाँ पे नंबर 3 के ऊपर, यहाँ पे भी स्केलेडोनट ही हुआ होगा। लो कर लो गाइस बात, यहाँ पे भी स्केलेडोनट lavaloon के साथ अटैक करा गया है। और इधर एक सिंगल टेक डाउन करा होगा शायद, बिल्कुल सिंगल इन्फर्नो को टेक डाउन करा गया है यहाँ पे। अर्थक्वेक स्पेल यहाँ पे डाल दिया, वापिस एक और इनविस स्पेल यहाँ पे आ चुकी है। एंड सिर्फ 2 इनविस स्पेल के अंदर सीसी को टेक डाउन कर लिया गया है यहाँ पे सक्सेसफुली। ओके, आर्चर क्वीन को डिप्लॉय करा गया है। Archer queen I think town hall की तरफ जाएगी, सिर्फ अकेले आर्चर क्वीन जाएगी और बारबेरियन किंग शायद जाएगा इधर। ओके, एक और वॉल ब्रेक यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया, क्या बात है भाई। और रॉयल चैंपियन शायद इधर आएगी, देखते हैं अभी क्या होता है। ओके, इधर balloon डाला गया था, रॉयल चैंपियन भी यहाँ पे आ चुकी है। आर्चर क्वीन नीचे की साइड पे आएगी टाउन हॉल की तरफ। balloon यहाँ पे डाल दिए जिससे कि क्वीन अंदर की साइड पे चली जाए। किंग की एबिलिटी मार दी, आइस गोलम फटने के बाद सारी चीजें फ्रीज हो चुकी है वहां पे। भाई क्या तो ही कैलकुलेटेड अटैक्स करे भाई इन्होंने, खतरनाक लेवल के।
लो गाइज वर्ल्ड रिकॉर्ड तो भाई इन लोगों ने बना तो लिया है गाइज। यहाँ पे डायरेक्ट ब्लिम्प डाल दी गाइज मल्टी और ईगल के लिए। मल्टी टेक डाउन कर लिया है यटीज ने, क्या ईगल टेक डाउन कर पाएंगे यटीज? ओ भाई ईगल को भी टेक डाउन कर लिया, क्या बात है भाई। क्वीन ने टेक डाउन कर लिया गाइज इधर से टाउन हॉल को, ग्रैंड वार्डन को डिप्लॉय कर दिया, हेड हंटर्स आ चुके हैं पीछे से और वार्डन की एबिलिटी भी यहाँ पे आ चुकी है गाइज। क्वीन अभी भी जिंदा है भाई, घोड़ा अभी भी क्वीन को हील कर रहा है। नेक्स्ट लेवल गाइज, एक फ्रीज डाल दिया, एक हेस डाल दिया। ये वाले अटैक के अंदर ना लास्ट में बलून्स बहुत ही कम बच गए थे गाइज, उसके बावजूद ये वाला अटैक ट्रिपल हो गया। लो गाइज अभी भी दो स्पेल्स बच चुके हैं भाई साहब के पास, और ये दो स्पेल का स्वैग होगा, नहीं स्वैग नहीं किया, घर लेके गए भाई दो स्पेल्स। ओके गाइज अभी यहाँ पे देखते हैं, अरे ये क्या चीज है गाइज, नंबर 1 पे भी सेम प्लेयर, नंबर 4 पे भी सेम प्लेयर। इस बंदे का नाम बहुत खतरनाक नेम है गाइज इस बंदे का। इधर भी स्केलेडोनट lavaloon के साथ अटैक हुआ है। यहाँ पे ईगल लिया है, मल्टी लिया, I think multi लिया होगा। ओके स्टार्टिंग में तो फ्लेम फ्लिंगर डिप्लॉय करा है। ओके ईगल नहीं लिया यहाँ पे, मल्टी और सीसी को लेने की कोशिश। ओके गाइज इधर से टेक डाउन कर लिया भाई, दोनों चीज़ें टेक डाउन कर ली। वॉल ब्रेक यहाँ पे डिप्लॉय कर दिया, बारबेरियन किंग और क्वीन को भी डिप्लॉय कर दिया। ओके एक balloon डिप्लॉय कर दिया यहाँ पे। आइस गोलम आगे जाके डैमेज ले रहा है खुद के ऊपर, क्वीन पीछे से काम कर रही है। चलो आइस गोलम ने यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें फ्रीज कर डाली। बारबेरियन किंग के साथ निकालेंगे क्या भाई साहब टाउन हॉल? I think एक इनवी यूज़ करनी पड़ सकती है किंग के लिए। टाउन हॉल मिला नहीं है गाइस अभी तक। अरे भाई ये कैसा अटैक है गाइस, डायरेक्ट टाउन हॉल से lavaloon अटैक चालू कर दिया। बाप रे। एक रेज भी यहाँ पे लिया है, रेज डाल दिया। टोर्नेडो निकल चुका है, ग्रैंड वार्डन की एबिलिटी भी यूज कर ली। क्वी आरसी के ऊपर इनवी स्पेल डिप्लॉय कर दी यहाँ पे, जिससे कि ईगल निकाल पाए आरसी। एक फ्रीज भी डाल दिया। क्या बात है गाइस, क्या बात है। ये वाला अटैक भी यहाँ पे ओवर पावर तरीके से कर दिया भाई। यहाँ पे हेड हंटर्स डाले थे एनिमी रॉयल चैंपियन के लिए, रॉयल चैंपियन को टेक डाउन कर लिया। इधर क्वीन को पकड़ लिया सिंगल ने और क्वीन को मार भी दिया। फ्लिंगर फटा नहीं है, फ्लिंगर के अंदर से और ट्रुप्स निकलेंगे।
घोड़ा अभी किसको हील करने की कोशिश कर रहा है? बलून्स को हील कर रहा है गाइज यहाँ पे घोड़ा। क्या बात है भाई, बलून्स को हील कर रहा है, देख लो अच्छे से भाई, गजब। और गाइज ये वाला अटैक यहाँ पे हो चुका है 3 स्टार। फ्लिंगर अभी फटेगा, फ्लिंगर से ट्रुप्स निकलेंगे। लो निकल गए। और ये भी हो गया गाइज यहाँ पे 3 स्टार अटैक। बाप रे, गजब लेवल के गाइज यहाँ पे अटैक्स हो चुके हैं। फिलहाल अभी भी गाइज यहाँ पे देख लो कितने सारे वॉर्स बचे हैं और टोटल 380, मतलब इन्होंने टोटल सिर्फ 5 अटैक्स ऐसे रहे हैं जहां पे इनके 5 अटैक्स फेल हुए हैं इतने सारे अटैक्स में से, बाकी सारे परफेक्ट। तो बस आज के लिए तो फिलहाल इतना ही। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन जरूर दबा देना। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
ഇവിടൊരു ചാകരയും വേലകളിയും ഒത്തുവന്നപ്പോൾ ചിലരുടെ തോർത്തു കീറിപ്പോയ കാര്യം.